सो, ये वीडियो यार आप सभी JEE mains 2022 के स्पेशली वैसे स्टूडेंट जो कि अपना फर्स्ट अटेम्प्ट में अपना एग्जाम देने वाले हैं JEE mains का, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में यार मैं बात करने वाला हूँ कि आपका CHEMISTRY में हर टॉपिक वाइज कितना कितना क्वेश्चन जो पूछा जाता है, पूरा डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूँ CHEMISTRY का कि हर टॉपिक वाइज कितना मिस वेटेज आपका रहता है।
इससे पहले यार JEE mains 2022 के वैसे एस्पिरेंट्स यार जिनका अच्छे से प्रिपरेशन नहीं हो पाया, आपका यार टेस्ट में अच्छा मार्क्स नहीं आ पा रहा है, आपका यार अच्छे से प्रिपरेशन नहीं हो पाया है, तो आपके लिए यार सबसे बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी एंड सबसे बिगेस्ट यार मौका है कि आपका यार 45 डेज का प्लस Subscription जो कि यार आपका 10,000 का होता था अनअकैडमी की तरफ से, यार finally only and only 45 days का प्लस Subscription ओनली 299 रुपीज़ पे आपको जो है, अ, प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड इसमें भी यार 299 रुपीज़ में आप मेरा कोड यूज करोगे SONU123 तो आपको 299 से भी आपको 20% का जो है ऑफ होने के बाद only and only 239 rupees में आप इनरोल कर सकते हो, ठीक है। जो कि यार प्योरली फोकस्ड आपका अभी से देखें तो 45 डेज का टाइम रह गया JEE mains का फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए, तो यहाँ से 45 डेज का प्लस Subscription लेने के बाद आपके यार प्योरली फोकस्ड JEE mains के लिए होने वाला है, जिसमें कि आपको लाइव क्लासेस भी top educator 24 into seven live doubt, uh, solving ये सब मिल रहे होंगे, uh, guidance for cbse board preparation, personalise academic counselling ये सब मिल रहा होगा। एंड ये जो है आपका iit jee plus NEET के लिए भी होने वाला है, तो आपका यार कोई भी रिलेटिव है, आपके कोई भी फ्रेंड है जो कि नीट के लिए प्रिपरेशन करें तो उन्हें भी इसके बारे में बता सकते हो। एंड इसके अलावा यार जैसे कि आपको पता होगा कि इंडिया के बेस्ट एजुकेटर अनअकैडमी के जो टॉप एजुकेटर होते हैं iit jee NEET category के लिए जो टॉप एजुकेटर है वो आपको पढ़ा रहे होंगे, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिल रहा होगा, live test and quizzes. Live test यार होने के बाद फिर आपको टेस्ट का पूरा डिटेल में आपका रिपोर्ट दिया जाता है कि आपको कौन से चैप्टर का कौन सा टॉपिक में आप वीक वीक चल रहे हो, कौन से टॉपिक को आपको और भी अच्छा करना है, and structured courses and PDF ये सब सारा जो है आपको प्रोवाइड किया जा रहा होगा। सो मेक श्योर यार आप अगर जो सच में रियल में JEE mains 2022 के लिए यार आप सीरियस हो तो आप जो है ये 45 डेज का प्लस Subscription जरूर से जरूर ले एंड टॉप एजुकेटर के गाइडेंस में आप JEE mains 2022 का प्रिपरेशन करें। लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ इनरोल करने का, उस लिंक पे क्लिक करें एंड इनरोल करें with using my code SONU123।
यार ये आप लोग देख सकते हो JEE mains 2022 chemistry weightage. तो इसमें जो है यार मैं डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूँ JEE mains 2021 के यार कि हर टॉपिक वाइज, हर आपका Chapter-Wise, अ, आपका Chapter-Wise JEE mains 2021 में जो है आपका, आपका CHEMISTRY में कितने कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे यार जैसे कि आप लोग देख सकते हो फिजिकल CHEMISTRY के बारे में सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि टॉपिक यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है एंड उसके बाद फिर यार JEE mains 2021 में आपका फरवरी में, मार्च में एंड जुलाई में जो एग्जाम हुआ था उसमें फरवरी में 6 शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ था, मार्च में भी 6 शिफ्ट में एग्जाम हुआ था एंड जुलाई में आपका 7 शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ था, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग जैसे कि देख सकते हो मोल कॉन्सेप्ट। तो मोल कॉन्सेप्ट में यार आपका जो है फरवरी मंथ में जो एग्जाम हुआ था उसमें मोल कॉन्सेप्ट में 6 शिफ्ट में आपका 7 क्वेश्चन पूछा गया था। वहीं पे मार्च अटेम्प्ट में जो एग्जाम हुआ था 6 शिफ्ट में आपका 13 क्वेश्चन पूछा गया था, जुलाई अटेम्प्ट में 7 शिफ्ट में आपका 10 क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इसका यार मीनिंग यही हुआ कि आपका 6 शिफ्ट में 7 क्वेश्चन यानी कि एवरेज एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहा था। एंड वहीं पे मार्च अटेम्प्ट में 6 शिफ्ट में आपका 13 क्वेश्चन यानी कि हर शिफ्ट में आपका एवरेज 2 क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। एंड वहीं पे यार जुलाई में 7 शिफ्ट में आपका 10 क्वेश्चन यानी कि यहाँ पे भी एवरेज मान सकते हो कि हर शिफ्ट में आपका 2 क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। तो इसका यार मीनिंग यही हुआ कि आपका यार मोल कॉन्सेप्ट यानी कि हर शिफ्ट में आपका मिनिमम एक क्वेश्चन या तो फिर यार मैक्सिमम जो है 2 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो मोल कॉन्सेप्ट से यानी कि वन क्वेश्चन या तो फिर टू क्वेश्चन आपके जो है कंफर्म रहो कि आपका JEE mains 2022 का जो है आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में भी आपका पूछा जाएगा, ठीक है। मिनिमम एक क्वेश्चन तो पूछा ही जाएगा, मैक्स टू मैक्स आपका टू क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। वहीं पर आप लोग देख सकते हो गैसियस स्टेट में आपका छः शिफ्ट में फरवरी में आपका थ्री क्वेश्चन पूछे गए थे, मार्च अटेम्प्ट में छः शिफ्ट में one question and July attempt में सेवन शिफ्ट में आपका टू क्वेश्चन, ठीक है। यानी कि यार एवरेज मान सकते हो कि इससे भी यानी कि कभी कभी यार जो है गैसियस स्टेट से क्वेश्चन आते भी है एंड किसी किसी शिफ्ट में जो है आपका क्वेश्चन नहीं भी पूछा जाता है, ठीक है। वहीं पर यार एटॉमिक स्ट्रक्चर की बात बात करूँ तो एटॉमिक स्ट्रक्चर में आप लोग देख सकते हो छः शिफ्ट में आपका फाइव क्वेश्चन, मार्च अटेम्प्ट में छः शिफ्ट में सेवन क्वेश्चन, जुलाई अटेम्प्ट में सेवन शिफ्ट में आपका फाइव क्वेश्चन पूछा गया था। यानी कि एवरेज आप लोग देख सकते हो कि एक क्वेश्चन एटॉमिक स्ट्रक्चर से जो है हमेशा आता ही आता है, ठीक है। एंड नेक्स्ट वहीं पे आप लोग देख सकते हो केमिकल इक्विलिब्रियम के बारे में आपका थ्री क्वेश्चन शिफ्ट छः शिफ्ट में टू क्वेश्चन छः शिफ्ट छः शिफ्ट में एंड सेवन शिफ्ट में छः क्वेश्चन, यानी कि एवरेज आपका एक क्वेश्चन जो है केमिकल इक्विलिब्रियम से भी आपका मिस कंफर्म आएगा ही आएगा, ठीक है। तो आयोनिक इक्विलिब्रियम में भी जो है आपका एक क्वेश्चन जो है एवरेज पूछा जाएगा, सॉलिड स्टेट से भी एक क्वेश्चन, या तो फिर कभी कभी यार जो है सॉलिड स्टेट से एक क्वेश्चन आता भी है, किसी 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 शिफ्ट में आपका क्वेश्चन नहीं भी आ सकता है, ठीक है। एंड उसके बाद फिर यार सॉल्यूशन से अगर जो यार बात करूँ तो सॉल्यूशन से आपका हर शिफ्ट में यानी कि छः शिफ्ट में छः क्वेश्चन एवरेज एक क्वेश्चन, छः शिफ्ट में सेवन क्वेश्चन एवरेज एक क्वेश्चन, सेवन शिफ्ट में छः क्वेश्चन, यानी कि यार हंड्रेड परसेंट ये श्योर हो कि सॉल्यूशन से तो एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ सॉल्यूशन से आपका आने ही वाला है, ठीक है। वहीं पे केमिकल काइनेटिक्स की अगर जो बात करूँ तो seven question, five question, eight question, यानी कि इससे भी यार किसी शिफ्ट में जो है आपका टू क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं एंड किसी शिफ्ट में आपका वन क्वेश्चन भी कभी कभी क्वेश्चन आएगा भी नहीं भी आएगा, लेकिन एवरेज आप लोग मान सकते हो कि हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ एक क्वेश्चन मिनिमम तो आएगा ही आएगा, ठीक है। वहीं पे नेक्स्ट अगर जो बात करूँ थर्मोडायनेमिक्स की यार अगर जो बात करूँ तो आपका छः क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन, सेवन क्वेश्चन, यानी कि यहाँ पे भी आप लोग मान सकते हो कि किसी शिफ्ट में एक क्वेश्चन यानी कि एक क्वेश्चन तो गारंटी आएगा थर्मोडायनेमिक्स में, या किसी किसी शिफ्ट में आपका टू क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। वहीं पे इलेक्ट्रोकेमिकल केमिकल में भी five five and seven question and surface chemistry में भी five five and seven question, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हो कि इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री एंड सरफेस CHEMISTRY से भी मिनिमम एक क्वेश्चन आपके आएंगे ही आएंगे, ठीक है। एंड वहीं पे यार नेक्स्ट अब बात कर लेता हूँ आपके यार इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पीरियोडिक टेबल में छः शिफ्ट में छः क्वेश्चन, छः शिफ्ट में सेवन क्वेश्चन, सेवन शिफ्ट में टेन क्वेश्चन, यानी कि मिनिमम एक क्वेश्चन एवरेज यानी कि एक क्वेश्चन मिनिमम तो आएगा ही आएगा एंड मैक्सिमम आपका टू क्वेश्चन भी आ सकता है पीरियोडिक टेबल से, ठीक है। वहीं पे केमिकल बॉन्डिंग से यार अगर जो बात करूँ तो आपका छः शिफ्ट में चौदह क्वेश्चन, छः शिफ्ट में छः क्वेश्चन, सेवन शिफ्ट में आपका टेन क्वेश्चन, यानी कि यार मिनिमम एक क्वेश्चन तो आपका आएगा ही आएगा, मैक्सिमम आपका टू क्वेश्चन एंड यहाँ पे यार छः एंड इंटू टू यानी कि ट्वेल्व क्वेश्चन, यानी कि यार किसी किसी शिफ्ट में हो सकता है कि आपका थ्री क्वेश्चन भी केमिकल बॉन्डिंग से आपका मीन्स पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यानी कि यार ये यार आप लोग मान सकते हो कि केमिकल बॉन्डिंग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट चैप्टर है इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के लिए, सो इसे आप लोग जो है मिस आउट नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट यार बात करूँ कोऑर्डिनेशन से, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो छः शिफ्ट में सेवन क्वेश्चन, छः शिफ्ट में एट क्वेश्चन, सेवन शिफ्ट में चौदह क्वेश्चन, यानी कि आपका मिनिमम एक क्वेश्चन मैक्सिमम टू क्वेश्चन, यानी कि एक या तो फिर दो क्वेश्चन मिनिमम हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कोऑर्डिनेशन से एक क्वेश्चन एंड मैक्सिमम आपका टू क्वेश्चन भी किसी शिफ्ट में पूछा जा सकता है। मेटलर्जी से आपका ten question, six question, seven question, यहाँ पे भी आपका मिनिमम एक एंड मैक्सिमम टू क्वेश्चन भी आपका पूछा जा सकता है। वहीं पे यार एस ब्लॉक से आप लोग देख सकते हो थ्री सेवन सिक्स, यानी कि यार एवरेज आप मान के चलो कि एक क्वेश्चन तो एस ब्लॉक से आएगा ही आएगा। पी ब्लॉक से भी देख सकते हो आपका एवरेज एक एक क्वेश्चन आएगा, या तो फिर किसी किसी शिफ्ट में जो है आपका टू क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। वहीं पे यार डी एंड एफ ब्लॉक में भी आप लोग देख सकते हो एवरेज जो है मिनिमम वन क्वेश्चन आएगा ही आएगा गारंटी के साथ, एंड मैक्सिमम आपका टू क्वेश्चन भी आ सकते हैं। तो फिर यार हाइड्रोजन से अगर बात करूँ तो हाइड्रोजन से यार मिनिमम इस एक क्वेश्चन ही आप लोग चांस रखो यार, किसी किसी शिफ्ट में जो है हाइड्रोजन से क्वेश्चन आएगा भी, एंड किसी किसी शिफ्ट में जो है आपके हाइड्रोजन से क्वेश्चन नहीं भी आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन एवरेज मान के चलो कि आपके एक क्वेश्चन मिस मिनिमम पूछे जा सकते हैं। इन्वायर बात करूँ इन्वायरमेंटल CHEMISTRY का, तो इन्वायरमेंटल CHEMISTRY में आप लोग देख सकते हो कि एवरेज यार एक क्वेश्चन जो है हंड्रेड एंड डाइट टॉपिक से, यानी कि एक क्वेश्चन तो हमेशा हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन आपके पूछे ही पूछे जाते हैं, ठीक है। कभी कभी यार एक्सेप्शन हो जाता है कि यार आपका मिस नहीं आता है, लेकिन आप लोग एवरेज यानी कि हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ इन्वायरमेंटल CHEMISTRY में जो है आपका एक क्वेश्चन मिनिमम आएगा ही आएगा, ठीक है। नेक्स्ट यार अब जो है मैं बात कर लेता हूँ आपके ऑर्गेनिक CHEMISTRY के बारे में। तो ऑर्गेनिक CHEMISTRY में यहाँ पे आप लोग देख सकते हो सबसे first of all G O C and isomer, ठीक है। छः शिफ्ट में पाँच क्वेश्चन, छः शिफ्ट में सेवन क्वेश्चन, सेवन शिफ्ट में फोर्टीन क्वेश्चन, यानी कि मिनिमम एक क्वेश्चन या तो फिर मैक्सिमम आपका टू क्वेश्चन आ जाता है। एक क्वेश्चन तो गारंटी रहो, किसी शिफ्ट में यार दो क्वेश्चन की जगह पे थ्री क्वेश्चन भी आ सकते हैं, लेकिन एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट गारंटी है, टू क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं। नेक्स्ट यार alkyl halide, alcohol and ether से आपका देख सकते हो छः छः शिफ्ट में eight question, six six shift में six question and seven shift में एट क्वेश्चन, यानी कि हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपका एक क्वेश्चन इस टॉपिक से तो आएंगे ही आएंगे। एंड वहीं पे कार्बोनिक कंपाउंड से आप लोग देख सकते हो eight question, seven question, seven question, यानी कि मिनिमम एक क्वेश्चन, किसी किसी शिफ्ट में आपका जो है टू क्वेश्चन भी आ सकते हैं। रिडक्शन, ऑक्सीडेशन, हाइड्रोलिसिस से आप लोग देख सकते हो फोर फाइव फाइव, यानी कि मिनिमम वन क्वेश्चन मिस आएगा ही आएगा। हाइड्रोकार्बन से एक एक क्वेश्चन मिस आपके आते हैं, किसी किसी शिफ्ट में जो है यार आपका जो हाइड्रोकार्बन से नहीं भी पूछे जा सकते हैं। एंड वहीं पे एरोमेटिक कंपाउंड से आप लोग देख सकते हो एरोमेटिक कंपाउंड एंड एमीन से fourteen question, ten question, fifteen question, यानी कि यार इन दोनों टॉपिक्स को अगर जो मिला लेते हो एरोमेटिक कंपाउंड प्लस एमीन से, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो छः शिफ्ट में आपका फोर्टीन क्वेश्चन, छः शिफ्ट में आपका टेन क्वेश्चन एंड सेवन शिफ्ट में आपका फिफ्टीन क्वेश्चन, यानी कि यार ये जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एवरेज जो है आपका two question hundred percent guarantee के साथ आपके आएंगे ही आएंगे। वहीं पे यार नेक्स्ट आप लोग देख सकते हो biomolecules, polymers and POC, practical organic chemistry and chemistry in everyday life, इसमें भी आप लोग देख सकते हो एवरेज अगर जो मान के चलो तो एक क्वेश्चन या तो फिर आपका किसी किसी शिफ्ट में जो है आपका टू क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस पे यार अब जो है आप अपने हिसाब से भी यार फाइनली आपके लिए कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर है, अपने हिसाब से भी आप जो है इंपॉर्टेंस ये सब कर सकते हो, इंपॉर्टेंस दे सकते हो। एंड फाइनली यार ये जो है मैंने जो भी डिस्कस किया है इस ये जो है पूरा पीडीएफ में जो है WhatsApp Group में लिंक, WhatsApp Group में जो है मैं शेयर कर दूंगा। एंड सो I hope यार ये जो है डिटेल एनालिसिस आपको यार पसंद आया होगा। एंड नेक्स्ट यार फाइनली मैं फिजिक्स के लिए एंड प्लस मैथ के लिए भी मैं नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा। सो मेक श्योर चैनल पे आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर।